हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक नए सब्जेक्ट की। तो ये सब्जेक्ट होने जा रहा है Hydraulics, और डिप्लोमा के बच्चे पॉलिटेक्निक में इसे Hydraulics के नाम से जाना जाता है, जबकि बीटेक में जब हम लोग पढ़ते हैं तो इसी को हम लोग Fluid Mechanics बोलते हैं। बाकी और कुछ डिफरेंस नहीं है, दोनों का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है। आपको hydrostatics, kinematics of fluid flow और ओपन चैनल फ्लो और आपका फ्लूइड डायनामिक्स, तो इस तरीके से जो चैप्टर्स हैं या जो ओवरऑल स्टडी का जो आपका सिलेबस है वो दोनों का सेम है, बस नाम अलग-अलग कर दिया गया है। डिप्लोमा में इसे Hydraulics से लोग पढ़ते हैं, Hydraulics नाम से सब्जेक्ट को पढ़ते हैं, और बीटेक में Fluid Mechanics के नाम से पढ़ते हैं। तो हम दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा डिफिनीशन में आप बोल सकते हैं थोड़ा सा डिफरेंस है Hydraulics और Fluid Mechanics में, तो वो हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग समझेंगे fluid क्या होता है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि सब्सटेंस के तीन फॉर्म होते हैं, किसी भी सब्सटेंस के क्या होते हैं, तीन फॉर्म होते हैं। मैटर जो होता है वो तीन फॉर्म में होते हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ठीक है, तो हम पूरे इंजीनियरिंग में अलग-अलग करके इन सबों को हम पढ़ते हैं। जैसे सॉलिड के बारे में जब हम पढ़ते हैं, इसके बिहेवियर के बारे में, इसके मैकेनिक्स के बारे में, तो उसको हम लोग बोलते हैं सॉलिड मैकेनिक्स, सॉलिड मैकेनिक्स, या फिर सिंपली इसको हम लोग मैकेनिक्स के नाम से फर्स्ट सेमेस्टर में या सेकंड सेमेस्टर में या कहीं कहीं पे थर्ड सेमेस्टर में पढ़ते हैं। जबकि सॉलिड के बारे में तो पढ़ लिए, तो एज ए इंजीनियर है तो हम सारे मैटर के बारे में पढ़ते हैं। उसी तरीके से लिक्विड और गैस के बारे में भी हम लोग पढ़ते हैं। तो ये जो लिक्विड और गैस है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, fluid. इन दोनों को ही हम लोग क्या बोलते हैं, fluid. Fluid का डेफिनेशन हम लोग समझेंगे कि क्यों लिक्विड और गैस को fluid बोलते हैं और सॉलिड को क्यों नहीं बोलते हैं, वो हम लोग पढ़ेंगे। और इसी का नाम से हम लोग जानते हैं Fluid Mechanics. तो इस तरीके से फर्स्ट सेमेस्टर में या सेकंड या थर्ड में आप लोग पढ़ते हैं सॉलिड मैकेनिक्स के बारे में, और उसके बाद लिक्विड और गैस को एक साथ पढ़ते हैं, जिसको कि हम लोग बोलते हैं fluid, क्योंकि दोनों का प्रॉपर्टीज़ काफ़ी हद तक मिलता है, तो इसलिए हम इसको एक साथ पढ़ते हैं Fluid Mechanics के नाम से। तो डिप्लोमा में जैसा कि अभी हम लोग बात की, डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक में इसको Hydraulics के नाम से जाना जाता है, बट सिलेबस जो है या फिर जो स्टडी मटेरियल है वो ऑलमोस्ट क्या है, सिमिलर है दोनों के लिए। तो सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं fluid के बारे में, fluid होता क्या है। तो यहाँ पे देखिए, fluid जो होता है वो मैटर, मतलब सॉलिड लिक्विड गैस जो है, मैटर्स हैं, सब्सटेंस हैं, वो क्या होते हैं, जो फ्लो कर सके, जो ईजिली फ्लो कर सके उसको हम लोग क्या बोलते हैं, fluid बोलते हैं। जो ईजिली क्या कर सके, फ्लो कर सके, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, fluid बोलते हैं। जैसे कि आपका लिक्विड है तो उसको जैसे भी हम अब शेप किसी चीज़ में डालते हैं, पॉट में डालते हैं, वो उसका शेप ले लेता है, यानी फ्लो होने लगता है। गैस का भी सेम है, वो भी फ्लो होने लगता है। इसलिए लिक्विड और गैस को हम लोग क्या बोलते हैं, fluid बोलते हैं। इससे और अच्छा से एक और डेफिनेशन है fluid का, जो आ, बहुत ही डिफाइंड से उसको बहुत अच्छे से डिफाइन करता है, वो है fluid is a substance that continuous deformation under apply shear force और एक्सटर्नल फोर्स। तो fluid के जो सब्सटेंस होते हैं वो क्या होते हैं, कंटिन्यूअस डिफॉर्म होते रहते हैं। तो ये जो है क्लियर डेफिनेशन हमको मिलता है सॉलिड, लिक्विड और गैस में कि सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं या सब्सटेंस जो होते हैं वो कंटिन्यूअस डिफॉर्म नहीं करते हैं, लेकिन जब जबकि लिक्विड और गैस में ये हमेशा देखा जाता है कि इनके जो पार्टिकल्स हैं और सब्सटेंस हैं वो कंटिन्यूअस क्या होते रहते हैं, और डिफॉर्म डिफॉर्म होते रहते हैं, जिसके कारण ही हमको दिखता है कि लिक्विड जो है फ्लो हो रहा है या गैस जो है फ्लो हो रहा है। एक्चुअली इसका रीज़न है कि उसके जो सब्सटेंस हैं, पार्टिकल्स हैं, वो क्या होते हैं, कंटिन्यूअस क्या होते हैं, डिफॉर्म होते रहते हैं, जिसके कारण हमको क्या दिखाई देता है कि वो बह रहा है। तो अगर हम fluid का डिफिनीशन की बात करें तो जो भी मैटर जो है फ्लो हो सके उसको हम लोग क्या बोलते हैं, fluid बोलते हैं। दूसरा चीज़ है कि वैसे मैटर जो जिसका पार्टिकल जो है या सब्सटेंस जो है कंटिन्यूअस डिफॉर्म होते रहते हैं, एक डिफॉर्मेशन होते रहता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, fluid बोलते हैं। तो होपफुली आप लोगों को समझ में आया होगा कि fluid के अंदर हम लोग लिक्विड और गैस को क्यों रखते हैं, क्योंकि इसमें दोनों का प्रॉपर्टीज ऑलमोस्ट क्या है, सिमिलर है, दोनों कंटिन्यूअस डिफॉर्म होते रहता है और ये क्या होता है, अगर इसको हम छोड़ दे तो ये क्या करेगा, बहने लगेगा, तो इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, fluid बोलते हैं। ओके, तो होपफुली समझ में आएगा fluid क्या है। अब हम लोग Fluid Mechanics का डेफिनेशन समझ लेते हैं। Fluid mechanics is that branch of science which deals with the behaviour of fluid, that is liquid और gas, at the rest as well as in the motion. तो Fluid Mechanics में हम बिहेवियर के बारे में पढ़ते हैं, fluid के बिहेवियर के बारे में पढ़ते हैं कि वो जब रेस्ट में होगा तो उसका बिहेवियर कैसा होता है, या फिर जब वो मोशन में होगा तो उसका बिहेवियर क्या होगा। तो इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, Fluid Mechanics बोलते हैं। मतलब कहने का मतलब क्या है कि fluid के, that is liquid और गैस के बिहेवियर को स्टडी करना, उसके बिहेवियर को स्टडी करना, चाहे वो रेस्ट में हो यानी रुका हुआ पानी हो, जैसे किसी पॉन्ड का वाटर बोल सकते हैं, या जैसे किसी रिवर का वाटर बोल सकते हैं, जब वो मोशन में हो यानी रेस्ट में हो तो भी उसका बिहेवियर क्या होता है, या फिर जब वो मोशन में हो तो भी उसका बिहेवियर क्या होता है, इसके बारे में जो हम लोग पढ़ते हैं जिसमें उसे हम लोग क्या बोलते हैं, Fluid Mechanics बोलते हैं। अब आप लोग पूछेंगे सर तो Hydraulics क्यों इसको बोला जाता है? Hydraulics में एक्चुअली स्पेशली जो है हम लोग किसमें किसके लिए बात करते हैं, Hydraulics से समझ में आ रहा हो कि यहाँ वाटर से रिलेटेड है और लिक्विड है वाटर, तो इससे मत, कहने का मतलब ये होता है कि Hydraulics में स्पेशली हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं, वाटर के बारे में या फिर बोल सकते हैं लिक्विड के बारे में, तो इसलिए उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Hydraulics के नाम से जानते हैं। चलिए तो Hydraulics का भी डिफिनेशन एक बार देख लेते हैं। Hydraulics क्या है? Hydraulics is branch of science concern with the practical application of fluid. तो Hydraulics में वो साइंस है जिसमें कि हम क्या करते हैं, practical application of fluid. Practical में application means the same, that is the behaviour of the fluid at the rate, at the rest और as well as in the motion. तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Hydraulics बोलते हैं। बट यहाँ पे प्री प्राइमरली जो होता है, प्राइमरली किस पे फोकस किया जाता है, लिक्विड पे, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Hydraulics बोलते हैं। जबकि Fluid Mechanics में जो होता है वो हम लोग लिक्विड और गैस को साथ साथ दोनों चीज़ों को देखते हैं, बट यहाँ पे प्राइमरली किस पे फोकस किया जाता है, लिक्विड पे, और लिक्विड में भी वाटर पे, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं Hydraulics. चलिए आगे हम लोग बात करते हैं कि जो रेस्ट में अभी अभी हम लोग बात किए कि fluid जो होता है रेस्ट में भी हम लोग इसके बिहेवियर को स्टडी करते हैं या फिर किस में, मोशन में। तो इसी बेस पे हम लोग इसको तीन तरीके से स्टडी करते हैं। एक होता है स्टैटिक बोला जाता है, एक को हम लोग बोलते हैं काइनेमेटिक, और एक को बोलते हैं डायनेमिक।
तो इससे समझते हैं कि स्टैटिक किसे बोला जाता है, डायनेमिक किसे बोला जाता है और काइनेमेटिक किसे बोला जाता है। तो स्टैटिक जब हम लिक्विड हमारा क्या हो, यानी fluid जो है लिक्विड और गैस, वो क्या हो, अगर रेस्ट में हो, क्या हो, रेस्ट में हो, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टैटिक बोलते हैं। मतलब अगर लिक्विड जो है रेस्ट में है और उसके बारे में हम स्टडी कर रहे हैं तो उसे हम लोग कहते हैं static fluid, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, static fluid. उसी तरीके से अगर मोशन में है तो हम उसे बोलते हैं कि या तो वो डायनेमिक होगा या फिर क्या होगा, काइनेमेटिक होगा। अगर आप fluid का स्टडी करते हैं मोशन में तो वो या तो काइनेमेटिक हो सकता है या तो डायनेमिक हो सकता है। तो किसे हम लोग काइनेमेटिक बोलेंगे और किसे डायनेमिक बोलेंगे? रेस्ट के लिए तो टेंशन नहीं है, रेस्ट है तो क्या है, static fluid हो गया, बट मोशन में है तो इट मे बी काइनेमेटिक और इट मे बी डायनेमिक। तो काइनेमेटिक के केस में हम लोग क्या करते हैं, एक्सटर्नल फोर्सेस जो होते हैं प्रेशर फोर्स को कंसिडर नहीं करते हैं। सपोज कीजिए कि कोई लिक्विड है या fluid है, उस पर वो मोशन में है और उस पर कोई एक्सटर्नल प्रेशर या प्रेशर फोर्स कुछ लग रहा है, तो आप उसको अगर कंसिडर नहीं करते हैं, प्रेशर फोर्स को अगर कंसिडर नहीं करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, काइनेमेटिक कहलाता है। और अगर आप मोशन के साथ साथ मोशन के साथ साथ प्रेशर फोर्स को कंसिडर करते हैं तो वो क्या कहलाता है, डायनेमिक कहलाता है। तो एक बार और अच्छे से समझते हैं कि जब अगर fluid क्या है, रेस्ट में है और उसको आप स्टडी करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं स्टैटिक। और मोशन में है और प्रेशर फोर्स जो लिक्विड पे लग रहा है उसको आप कंसिडर नहीं करते हैं तो उसे बोलते हैं फ्लूइड काइनेमेटिक्स। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लूइड काइनेमेटिक्स या kinematics of fluid. उसके बाद अगर वो मोशन में है और आप एक्सटर्नल प्रेशर फोर्स जो उस पर लग रहा है, अप्लाइड हो रहा है, उसको भी कंसिडर करके इसका स्टडी करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं फ्लूइड डायनेमिक्स। उसे हम लोग क्या बोलते हैं, fluid dynamics. तो इन सब पे जो है आगे हम लोग चैप्टर्स पढ़ेंगे। जैसे फर्स्ट चैप्टर तो पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ fluid के बारे में, दूसरा प्रॉपर्टी जो होगा हाइड्रोस्टैटिक, जिसमें कि वाटर रुका होगा और उससे रिलेटेड हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे काइनेमेटिक ऑफ fluid flow, उसके बाद dynamic of fluid flow, जहाँ पे काइनेमेटिक में, हाइड्रोस्टैटिक में हम पढ़ेंगे कि वाटर क्या होगा, रुका हुआ होगा। काइनेमेटिक ऑफ fluid flow में पढ़ेंगे कि वाटर मोशन में होगा बट वहाँ पे फोर्सेस जो होंगे उसको कंसिडर नहीं करेंगे। और डायनेमिक में जो होगा वो क्या होगा, फोर्सेस जो है कंसिडर करेंगे while in motion of fluid. तो एक बार देख लेते हैं लैंग्वेज में भी। The study of fluid at rest is called static fluid. जब आप fluid का स्टडी करते हैं और वो रेस्ट में हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, static fluid बोलते हैं। The study of fluid in motion, जब fluid मोशन में हो where pressure force are not consider, pressure force जो उस पर लग रहा है उसको आप कंसिडर नहीं करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं फ्लूइड काइनेमेटिक्स, ठीक है। और लास्ट वन जो है study of fluid in motion, fluid का मोशन में हो तब आप स्टडी करते हैं, where the pressure force is consider, pressure force को भी आप क्या करते हैं, कंसिडर करते हैं, उस ब्रांच ऑफ साइंस को हम लोग क्या बोलते हैं, fluid dynamics. तो ये तो रही बात इंट्रोडक्शन ऑफ Fluid Mechanics की, या फिर आप बोलते हैं Hydraulics की। तो होपफुली आप लोग को समझ में आया होगा कि fluid होता क्या है।
Fluid mechanics या Hydraulics में डिफरेंस क्या है। अगर दोनों में डिफरेंस बोला जाए तो कुछ डिफरेंस है नहीं। उसमें हम लोग fluid के बारे में पढ़ते हैं, that means कि लिक्विड और गैस दोनों के बारे में पढ़ते हैं। इसमें स्पेशली लिक्विड के बारे में पढ़ते हैं और उससे भी बोला जाए कि इसमें केवल वाटर से रिलेटेड जो स्टडी किया जाता है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, Hydraulics बोला जाता है। होपफुली आप लोग को अगर सम, हाँ, समझ में आया होगा। आगे के वीडियोज़ में हम लोग देखेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ fluid के बारे में। Okay, thank you.